गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं रॉक्स चैप्टर का लास्ट टॉपिक। अभी तक हम types of rocks and characteristics of every type of rock हमने कवर कर लिया है एंड आई होप आप सबने नोट्स बना लिए होंगे। आज का वीडियो बहुत ही छोटा सा होने वाला है क्योंकि बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है इसमें, लेकिन आपको थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा क्योंकि आज के वीडियो में कुछ कॉन्सेप्चुअल चीज़ें हैं, तो एक डायग्राम भी डिस्कस करना है, तो फोकस आपका वीडियो पर रहना चाहिए। तो शुरू करते हैं। आज का टॉपिक होने वाला है Rock Cycle, जो कि एक कंसेप्चुअल टॉपिक है, और उसके अलावा Economic Significance Of Rock, कि रॉक्स का हमारे इकोनॉमी पर क्या इफेक्ट पड़ता है, कोई निगेटिव इफेक्ट पड़ता है या पॉजिटिव पड़ता है, हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Rock Cycle. Rock Cycle क्या है? Rock Cycle एक ग्रुप ऑफ चेंजेस है, मतलब बहुत सारे चेंजेस होते हैं ग्रुप में, ठीक है। कैसे होते हैं? First, igneous rock can change into sedimentary rock. भाई इग्नियस रॉक है, उसके ऊपर weathering, erosion, transportation, sedimentation, in short denudation की प्रोसेस होती है, तो उससे सेडिमेंट्री रॉक बनती है, ठीक है। सेडिमेंट्री रॉक कन्वर्ट हो सकती है मेटामॉर्फिक रॉक में, ठीक है, और इग्नियस रॉक भी कन्वर्ट हो सकती है मेटामॉर्फिक रॉक में due to high pressure and high temperature. Again sedimentary rock can change into metamorphic rock और इनटू इग्नियस रॉक। तो जो मेटामॉर्फिक रॉक है और सेडिमेंट्री रॉक है, ये अगेन इग्नियस रॉक में कन्वर्ट हो सकती है। कैसे होगी वो अभी हम डायग्राम में डिस्कस करेंगे, ठीक है। और metamorphic rock can change into igneous और सेडिमेंट्री रॉक, यानी कि मेटामॉर्फिक रॉक, इग्नियस और सेडिमेंट्री। यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, बहुत ही कंफ्यूजिंग सा सारा सीक्वेंस चल रहा है कि कोई भी किसी में आ, <laughs> मतलब एक तरह से घोस्ट है जो किसी भी का रूप धारण कर ले रहा है, उस तरह का सीक्वेंस चल रहा है। तो अभी इसको समझने के लिए हम लोग डायग्राम की हेल्प लेते हैं। अब इस डायग्राम में देखिए, एक एक रॉक को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो रॉक बनती है वो है इग्नियस रॉक, जिसको हम प्राइमरी रॉक्स भी कहते हैं, ठीक है। और इग्नियस रॉक में हमारे लिए जो मेन फोकस है या इंपॉर्टेंट है वो है एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक, यानी कि जो हमारे अर्थ के सरफेस पर बनती है, ठीक है, जिसको हम नेकेड आई से देख सकते हैं। अब इग्नियस रॉक में जब वेदरिंग होती है, आप इस लेजर पॉइंटर को ध्यान दीजिए एरो के साथ, इग्नियस रॉक में जब वेदरिंग होती है, वेदरिंग होने के बाद ट्रांसपोर्टेशन होता है, डिपोजिशन होता है, सेडिमेंटेशन होता है, उसके बाद सेडिमेंट्स बनते हैं, ठीक है। और सेडिमेंट्स जब जम जाते हैं, सॉलिडिफाई हो जाते हैं, उनसे बनती है हमारी सेडिमेंट्री रॉक।
अब सेडिमेंट्री रॉक के आगे देखिए, सेडिमेंट्री रॉक धीरे धीरे नीचे की तरफ शिफ्ट हो रही है। देखिए ये सरफेस है हमारा, यहाँ से धीरे धीरे सेडिमेंट्री रॉक नीचे की तरफ शिफ्ट हो रही है और यहाँ पर मेटामॉर्फिज्म की प्रोसेस स्टार्ट हो रही है। मेटामॉर्फिज्म का मतलब क्या होता है, जब कोई प्री एग्जिस्टिंग रॉक यानी कि जो ऑलरेडी बन चुकी हुई रॉक है वो अपने केमिकल कंपोजिशन में, अपने स्ट्रक्चर में, ठीक है, अपनी डेंसिटी में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर देती है, चेंज हो जाती है, उसको हम मेटामॉर्फिज्म की प्रोसेस बोलते हैं। हम लोग ऑलरेडी लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। तो सेडिमेंट्री रॉक के ऊपर जब मेटामॉर्फिज्म की प्रोसेस काम करती है तो वो कन्वर्ट हो जाती है मेटामॉर्फिक रॉक में, ठीक है। अब मेटामॉर्फिक रॉक देखिए सरफेस से कितना नीचे आ चुकी है, बहुत ही ज्यादा डेप्थ में। धीरे धीरे ये और डेप्थ में जाएगी क्योंकि ऊपर ये सारी प्रोसेसेस अभी भी चल रही हैं कंटिन्यूअस। ये याद रखिएगा कि कोई भी प्रोसेस रुकी नहीं है, सब कंटिन्यूअस चल रही हैं। तो जब मेटामॉर्फिक रॉक और नीचे डेप्थ में जाएगी तो वो मेंटल की बाउंड्री क्रॉस कर जाएगी और धीरे-धीरे मेल्ट होने लगेगी, ठीक है, और फिर मैग्मा में कन्वर्ट हो जाएगी। ये देखिए यहाँ पर मैग्मा चैम्बर है और ये मेटामॉर्फिक रॉक मैग्मा चैम्बर में मैग्मा बन के कलेक्ट होती जा रही है, ठीक है। और अगेन वेंट से होते हुए ये मेटामॉर्फिक रॉक सरफेस पर आएगी, जिसको हम बोलते हैं मॉल्टेन लावा। जब अंदर रहता है हमारी, जब मॉल्टेन रॉक सरफेस के अंदर रहती है उसको हम मैग्मा कहते हैं, जब वो बाहर आ जाती है तो उसको हम लावा कहते हैं, ठीक है। और ये लावा बाहर आने के बाद अगेन इग्नियस रॉक बनाएगा। तो आप देखिए कि हम लोगों ने एक प्रोसेस कहाँ से शुरू की थी, इग्नियस रॉक से शुरू की थी, एंड पूरा सर्कल करने के बाद हम अगेन इग्नियस रॉक पर आ गए हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि यही इग्नियस रॉक है जो कि घूम के वापस इग्नियस रॉक में कन्वर्ट हो गई है, ठीक है। अब इस इग्नियस रॉक से सेडिमेंट्री रॉक तो बन सकती है, लेकिन इस इग्नियस रॉक से मेटामॉर्फिक रॉक, ये एरो देखिए आप, मेटामॉर्फिक रॉक भी बन सकती है, ठीक है। तो ये पूरा एक सीक्वेंस है कि one by one step by step ये रॉक्स बनती रहती हैं, बिगड़ती रहती हैं और ये cycle round and round continuous चलती रहती है, ठीक है। अभी आप ये वीडियो देख रहे हो, उस समय भी कहीं ना कहीं पर ये प्रोसेस अभी भी चल रही है, ऑन गोइंग प्रोसेस है, ये कभी भी रुकती नहीं है, खत्म नहीं होती है, ठीक है। तो ये है हमारा Rock Cycle. ये डायग्राम आप बना लीजिएगा, कलर्स का यूज कर सकते हैं तो अच्छी बात है, नहीं कर सकते हैं तो पेंसिल से बनाइए, बट नीट एंड क्लीन बनाइएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर हम पढ़ेंगे इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस क्या है रॉक्स का। अब भाई सड़क पर पड़ा हुआ पत्थर या किसी मैदान में हमको जब भी कोई पत्थर या रॉक दिखाई देती है तो हम उसको पैर मार देते हैं, आदत होती है ह्यूमन बीइंग की, ठीक है ना। हम उसको पैर से ले जाते हैं आगे ठोकर मार मार के, लेकिन उसका हमने कभी ये नहीं सोचा कि कोई इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस भी हो सकता है। अब क्या है पहला point, minerals rocks are of great resource value, some directly and some of constituent of minerals. देखिए सबसे पहली बात तो यही है कि जो रॉक्स या मिनरल्स होते हैं ना, उनकी रिसोर्स वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। कभी-कभी हमें डायरेक्टली उनसे कोई रिसोर्स मिल जाते हैं या उनका हम यूज़ कर लेते हैं, जैसे कि आप पत्थर का यूज़ घर बनाने में कर सकते हैं, ठीक है, या फिर इनडायरेक्टली भी यूज़ करते हैं कि कभी-कभी आप देखिए जो सीमेंट होता है ना, सीमेंट को बनाने के लिए रॉक्स को ही पीस के उसको और ज़्यादा केमिकलाइज किया जाता है, प्रोसेस किया जाता है और सीमेंट बनाया जाता है। तो रॉक्स को हम डायरेक्टली और इनडायरेक्टली भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सॉइल, सेकंड पॉइंट देखिए, soils are derived from weathering of rocks. अब रॉक्स पर ही वेदरिंग होती है तो सॉइल बनती है, और सॉइल हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उस सॉइल पर भी हम एग्रीकल्चर और फार्मिंग कर सकते हैं, ठीक है ना। और फार्मिंग क्यों जरूरी है, क्योंकि हमें खाना चाहिए खाने के लिए, तभी तो हम सर्वाइव कर पाएंगे। तो इनडायरेक्टली देखा जाए तो रॉक्स हमारे खाने पीने की चीजों के लिए भी बहुत ज्यादा जरूरी है, उनके प्रोडक्शन के लिए जरूरी है, ठीक है। Third point, almost all type of building material used for paving roads, floor, buildings, walls, ठीक है, houses and various other structures including bridges come from rocks. अब आप किसी भी तरह का स्ट्रक्चर इमेजिन कर लीजिए जो आप सरफेस पर अपने आसपास देखते हैं, घरों की दीवारें हैं, सड़कें हैं, हॉस्पिटल हैं, स्कूल्स हैं, उनमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई रॉक्स तो लगी हुई है। यानी कि आप ये भी समझिए जो आपके घर पे जब छत पड़ती है, ठीक है, उसमें जो छोटे-छोटी गिट्टियां होती हैं, पत्थर होते हैं, जिनको हम ग्रेवल्स बोलते हैं I think, ठीक है, उन ग्रेवल्स को भी तो रॉक से ही बनाया गया है तोड़ के। तो देखा जाए तो ये सारे स्ट्रक्चर में जो चीज यूज की जा रही है वो है रॉक। इवन जो ब्रिक है वो भी एक तरह की रॉक है, हम कच्ची मिट्टी को शेप देके उसको पका लेते हैं तो वो रॉक बन जाती है, ठीक है। तो इस तरह से बिल्डिंग मटेरियल्स में हम रॉक्स का यूज करते हैं, और बिल्डिंग्स फिर बाद में हम उनका यूज इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए भी कर सकते हैं। भाई हॉस्पिटल बनाते हैं तो हम इलाज तो करते हैं, लेकिन हमें उससे इनकम भी होती है, लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी देते हैं हम, स्कूल भी वही काम करता है, ठीक है ना। तो अलग-अलग यूज हो जाता है इकोनॉमिक के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट पॉइंट है, a rock are a source of precious metals. एक रॉक में, पत्थर में आपको बहुत ही, अ, बहुमूल्य कह सकते हैं, महंगे प्रीशियस मेटल्स मिल सकते हैं। जैसे कि इग्नियस रॉक में आपको डायमंड मिल सकता है, ठीक है। और ज्यादातर जो जहां पर वॉल्केनिक इरप्शन होता है ना, उसके क्रेटर में बहुत सारे डायमंड्स चिपके हुए होते हैं, बहुत सारे लोग जाते हैं वहां पर उनको एक्सट्रैक्ट करने के लिए, ठीक है। तो आपको मेटल्स मिल सकते हैं, गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम, ये बहुत ही प्रीशियस मेटल्स हैं, इनकी वैल्यू बहुत हाई होती है, तो ये आपको वहां पर मिल सकते हैं। तो ये भी इकोनॉमी के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। और इन सारे चीजों के अलावा apart from minerals and fossil fuels, Even rock waste have now been used in manufacturing various articles. अब अगर इतना सारा रॉक का यूज करने के बाद कुछ वेस्ट मटेरियल भी बचता है, ठीक है ना, तो उस वेस्ट मटेरियल से भी हम अलग-अलग तरह के आर्टिकल बना सकते हैं। जैसे कि दिवाली पर आपने कभी भी शॉपिंग करने जाते हो तो जो छोटे-छोटे दिए हैं वो वेस्ट मटेरियल से बन सकते हैं। जो छोटे-छोटे डॉल्स मिलते हैं, गुड़िया गुड्डा जो मिट्टी के बने हुए मिलते हैं, उनको भी हम इस बची हुई मिट्टी से या फिर वेस्ट से बना सकते हैं। तो इस तरह से छोटे-छोटे चीज़ें बना सकते हैं, खेल खिलौने, आर्टिकल्स। तो ये भी एक यूज़ है रॉक का, और उन खिलौनों को, उन आर्टिकल्स को हम मार्केट में बेचते हैं तो हमारी इकोनॉमिक या फाइनेंशियल बेनिफिट तो होते ही हैं। तो ये सारे क्या हैं, हमारे इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं जिनमें रॉक का डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है, ठीक है। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, यहाँ पर ये चैप्टर खत्म होता है। आप लोग नोट्स बना लीजिएगा, मैं आपको मिलूंगा अगले वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you so much.